नमस्कार दोस्तों, आईडीबीआई का एग्जीक्यूटिव का Notification जारी हो चुका है और इससे जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चंस आपके मन में हैं। सबसे पहला सवाल तो यह है कि ये गवर्नमेंट जॉब है या नहीं है। इसके साथ साथ और भी कुछ कुछ कंफ्यूजन है, कुछ चीजें, तो इसकी important dates, age, qualification, exam pattern, negative marking, salary, government job है या प्राइवेट जॉब है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इससे जुड़े हुए सभी सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में आपको देने जा रहा हूं। तो एंड तक आप बने रहिएगा, आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको यहां पर मिल जाएंगे। देखिए, आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं। इसकी जो टोटल वैकेंसीज हैं वो हैं टोटल 920, जिसकी डिटेल्स मैं आ, आगे आपको देने वाला हूं। और अगर आपने ये Notification डाउनलोड नहीं करा है तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप हमारी Telegram चैनल winners institute पे जाके वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। देखो, सबसे पहली चीज, जैसा मैंने कहा, अगर आप इन सभी का टोटल करते हैं तो इनका टोटल करने पर आपको मिलेगा 920, 920। तो टोटल 920 वैकेंसीज हैं जो कैटेगरी वाइज आप यहां पे देख सकते हैं। मिनिमम एज और इन चीजों के बारे में हालांकि मैं आगे आपको बताने वाला हूं, तो एक बात तो आप ये समझ लीजिए, इतनी टोटल वैकेंसीज हमारे पास हैं। इसके लिए जो स्टार्ट डेट है फॉर्म भरने की वो 4 अगस्त है। 4 अगस्त से फॉर्म भराना शुरू हो गए हैं। 18 अगस्त जो है इसकी आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। और इसमें जो आपका एक सिंगल एग्जाम होगा और ये आपको 5 सितंबर को अटेम्प्ट करना है, 5 सितंबर को ये होने वाला है। ये आपको क्लियर है। इसके बाद आपको मैं बता देता हूं सैलरी के बारे में। तो देखिए, पहले महीने, पहले साल की सैलरी आपकी 29,000 रहेगी। इसमें एक्चुअली आपको फिक्स सैलरी मिलेगी। जब मैं लास्ट में आपको बता दूंगा ना कि एक्चुअल में जॉब किस टाइप का है, तब आप सारी चीजें समझ जाओगे। पहले इंफॉर्मेशन मैं सारी दे देता हूं। पहले साल आपको 29,000 फिक्स मिलेगा, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं मिलेगा। लिखा हुआ है डीए एचआरए कुछ नहीं मिलेगा, है ना। 31,000 पर मंथ नेक्स्ट ईयर मिलेगा और 34,000। तो बेसिकली आपको सबसे पहले 3 साल के लिए यहां पे जॉब करना पड़ेगा, है ना। और ये पर मंथ सैलरी है जो एक साल, दूसरे साल, तीसरे साल यहां पे रहेगा। हालांकि आपको एक अच्छी बात बता दूं कि इसमें बॉन्ड कहीं भी मेंशन नहीं है, तो बॉन्ड यहां पे नहीं है, लेकिन 3 साल का यहां पे पीरियड आपका रहने वाला है, है ना। हालांकि बॉन्ड मेंशन नहीं करा है, मे बी आगे आ जाए, लेकिन अभी कहीं Notification में लिखा हुआ नहीं है, है ना। साथ ही साथ एक चीज और है कि ईयर टू ईयर इसमें आपका एनालिसिस भी किया जाएगा। पहला साल आपका जब हो जाएगा फिर देखेंगे आप कितना सीखे हो, क्या परफॉर्मेंस है, फिर आपको सेकेंड ईयर के लिए वापस से कंटिन्यू करेंगे, फिर सेकेंड ईयर के बाद थर्ड ईयर के लिए। तो बहुत ही आपका ध्यान रखा जाएगा कि आप कितना सीख रहे हो, कैसा आप काम कर रहे हो, ये यहाँ पे चीज होने वाली है। मिनिमम एज इसके लिए 20 इयर्स है, मैक्सिमम एज इसके लिए 25 इयर्स है। एस सी एस टी के लिए 5 इयर्स का एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए 3 इयर्स, पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए 10 इयर्स। तो ये एज रिलैक्सेशन यहां पर रहेगा।
मिनिमम 20 है लेकिन मैक्सिमम सिर्फ 25 है, ये ध्यान रखिएगा। एग्जीक्यूटिव मतलब एक प्रकार का एक क्लेरिकल पोस्ट है, क्लर्क लेवल जो होता है ये वही आपकी जॉब होने वाली है। मिनिमम अगर आपको इसका फॉर्म भरना है तो ग्रेजुएशन में आपका 55% होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से हो लेकिन ग्रेजुएशन 55% होना चाहिए। और 50% अगर आप इन कैटेगरीज को बिलोंग करते हैं एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए। और आपका जो रिजल्ट है वो 1 जुलाई 2021 के पहले आ जाना चाहिए। अगर 1 जुलाई 2021 के पहले आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है या रिजल्ट नहीं आया है, रिजल्ट भी आ गया है तो चलेगा, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। आइए आगे देखते हैं। फॉर्म भरने के लिए ओनली 200 रुपीज है, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए 1000 है अदर्स के लिए। और डेट मैं बता ही चुका हूं, 4 से 18 अगस्त के बीच में आपको इसका फॉर्म भरना है, है ना। डिक्लेरेशन में बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, इसलिए मैंने खास यहां पे रखा है। आपको एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन देना होता है जो ब्लैक कलर का पेन यूज करके देना है, कैपिटल लेटर्स यूज नहीं करना है, कोई और कलर यूज नहीं करना है। पूरा मैटर यहां पे वो दिया रहता है। एक सिंपल ब्लैंक पेपर पे आपको लिखकर स्कैन करना है और फॉर्म भरते टाइम इसको अपलोड करना है। तो ये डिक्लेरेशन में ध्यान रखिएगा, इसमें गलती मत करना। ये कई बार बच्चे गलत करते हैं और इनका फॉर्म जो है एक्सेप्ट नहीं होता है, इसका विशेष रूप से आप ध्यान रखें। ये है भाई इसका Exam Pattern. रीजनिंग, इंग्लिश और मैथ्स सभी में 50-50 क्वेश्चंस आने हैं, 150 क्वेश्चंस, 50 मार्क्स सभी का रहेगा, 90 मिनट्स का आपका टाइम रहेगा। 150 क्वेश्चन, 150 मिनट्स आपको, 150 मार्क्स रहेंगे, 90 मिनट्स का आपको समय मिलेगा। और यहाँ पे 1/4 या जिसको हम 0.25 नेगेटिव मार्किंग बोलते हैं वो यहाँ पे रहने वाली है। तो पूरा आईबीपीएस इसको कंडक्ट कराना है। BANKING का जो प्रोसेस है वही रहेगा। आप किसी भी बैंक क्लर्क का, एसबीआई क्लर्क, आईबीपीएस क्लर्क के सिलेबस के वीडियोस मैंने बनाए हुए हैं। आप एसबीआई क्लर्क का सिलेबस का वीडियो मेरा देख लीजिए, आईबीपीएस क्लर्क का देख लीजिए, वही टॉपिक्स वही सारे सब चैप्टर्स आपको यहाँ पे मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश में पढ़ना है। फुल BANKING पैटर्न है, यहां कहीं कोई चेंज नहीं है। तो ये सारी चीजें रहेंगी। इसके बाद इसमें बस एक ही प्रोसेस है कि आपका सबसे पहले एक ऑनलाइन एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। ऑनलाइन एग्जाम के मार्क्स के बेसिस पर ही सिलेक्शन होना है। इसके बाद सीधा आपका जो है मेडिकल होना है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, बस दो ही प्रोसेस है, कोई मेंस नहीं है, बस एक प्री होगा, उसके मार्क्स के परफॉर्मेंस के बेसिस पे आपका सिलेक्शन यहां पे किया जाएगा। अब आपका सवाल ये उठता है कि सर आखिर ये वैकेंसी है क्या, ज्वाइन करना चाहिए, मतलब फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं, या सिलेक्शन होता है तो ज्वाइन करना चाहिए कि नहीं। तो मैं आपको बता देता हूं इसमें है क्या। देखिए सबसे खास बात है, पहला अगर आप मुझसे पूछेंगे कि फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं, तो मेरा सजेशन है कि अगर आप BANKING एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको फॉर्म जरूर भरना चाहिए, है ना। क्योंकि ज्वाइन करना नहीं करना ये सेकेंडरी है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम देना, अपनी प्रैक्टिस करना, एग्जाम हॉल में जो सारी लर्निंग्स होती हैं वो सीखना, तो फॉर्म आपको जरूर भरना चाहिए। लेकिन अगर आप इसमें सिलेक्ट हो गए और आपको अगर ज्वाइन करना है तो करना चाहिए कि नहीं, तो ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी है कि सर मुझे ज्वाइन करना है, क्योंकि अल्टीमेटली BANKING का आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, लेकिन पहले तीन साल आपके लिए ये प्राइवेट जॉब है, कोई परमानेंट इसमें आपको नहीं करने वाला है। तीन साल के परफॉर्मेंस के बेसिस पर फिर आपका जो बैंक है वो डिसाइड करेगा कि आपको कंटिन्यू करना है कि नहीं। अगर आप उसमें सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस देते हैं या उनका जो भी उस समय रूल्स रेगुलेशन होता है, अगर आप उसमें फिट होते हैं तो आपको फिर फिर परमानेंट कर दिया जाएगा। लेकिन आफ्टर थ्री इयर्स, तीन साल तक आप सिर्फ एक प्राइवेट जॉब कर रहे हो, ये आपको समझ के चलना पड़ेगा। तो अगर फाइनेंशियल कंडीशंस ऐसी है कि जॉब की जरूरत है, ज्वाइन करना है, आप कर सकते हैं, क्योंकि BANKING का एक्सपीरियंस मिलेगा, कोई समस्या नहीं है। आप अपनी प्रिपरेशन भी साथ-साथ रख सकते हैं। अगर ऐसा है कि नहीं मैं और वेट कर सकता हूं और समय है मेरे पास, कोई अर्जेंसी नहीं है, तो फिर आप फॉर्म भरिए, सिलेक्शन लीजिए, लेकिन ज्वाइन ना करें तो भी ये चल जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि फिलहाल तो ये प्राइवेट जॉब है, तीन साल बाद सोचा जाएगा आपके बारे में कि आपको परमानेंट करना है कि नहीं, तब तक तो ये प्राइवेट जॉब है। ये एक सबसे बड़ा डाउट बच्चों का था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज अब समझ में आ गई होगी। प्रोसेस सब सेम है, एग्जामिनेशन की प्रोसेस, जॉब की सारी चीजें सेम है, बस डिफरेंस इतना सा है कि थ्री इयर्स कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर आपको ये रखा जा रहा है और वो भी ईयर टू ईयर जो है एनालिसिस किया जाएगा, रिव्यू किया जाएगा और फिर आपको कंटिन्यू किया जाएगा। तो अगर आप इस चीज को एक्सेप्ट कर सकते हो और ऑल इंडिया कहीं भी आपको पोस्टिंग मिल सकती है, ऐसा नहीं कि घर के पास मिलेगी, कहीं भी पोस्टिंग मिल सकती है, कहीं भी ट्रांसफर हो सकता है, ये सारी चीजें मतलब उनके सारे नियम पूरे लगेंगे आप पर, लेकिन आपको प्राइवेट का ही फील मिलेगा, ये ध्यान रखना है। लेकिन मैं आपसे अभी बस इतना बोल रहा हूं कि फॉर्म भरो, सिलेक्शन लो, उसके बाद सोचना, उसके बाद आप मुझसे कांटेक्ट कर लेना, मैं आपको उस समय और बेस्ट गाइड कर पाऊंगा कि आप उस समय ज्वाइन करना उचित रहेगा या नहीं। लेकिन फिलहाल फॉर्म भरिए, प्रिपरेशन करिए, क्योंकि करना वही है, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश सब वही पढ़ना है। सिलेक्शन लेकर दिखाइए, फिर सोचेंगे ज्वाइन करना है या नहीं करना है। इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम पे जाना, The Winners Institute सर्च कर लेना, पीडीएफ मिल जाएगी, लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप हमारे साथ, मेरे साथ, क्योंकि मैं ऑलरेडी BANKING एग्जाम्स निकाल चुका हूं, आपको प्रिपरेशन करनी है तो इसका तो कोई हम अलग से बैच नहीं ला रहे हैं क्योंकि टाइम बहुत कम है। लेकिन अगर आप एक बहुत अच्छी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो BANKING का फाउंडेशन बैच आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए, जिसमें पूरे एक बार अगर आपने इस बैच को पढ़ लिया तो जितने एग्जाम्स आपको यहां दिख रहे हैं इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन एक बार में बेहतरीन तरीके से हो सकती है। बैच ऑलरेडी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, banking foundation batch, one batch for 15 exams इसको हमने नाम दिया है। हमारी BANKING की स्पेशल चैनल जो है इसको भी आप सब्सक्राइब करके रखिए, ये सभी अपनी चैनल से अलग-अलग। ये मेरी Maths Special Channel है, अगर आप देखना चाहते हैं मैथ्स के Videos topic wise systematic playlist में इस चैनल पे जरूर जाइएगा। आदित्य पटेल WiNNERS के नाम से मिलूंगा, इसी नाम से फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी मैं आपको मिलूंगा, तो आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। WiNNERS की ऐप आप डाउनलोड करिए और वहां पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। उम्मीद करते हैं सारे फंडे आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। और जाते जाते लाइक करना है, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। और आगे फिर और वीडियोस आपके लिए लेकर आते हैं और नई इंफॉर्मेशन के साथ आपके सामने दोबारा से हाजिर होते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी को ऑल the best, शुभकामनाएं। ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेहनत करते रहिए। Take care.